बारह घंटे लगे इस वेब सीरीज को खत्म करने में और काफी बढ़िया एक्सपीरियंस रहा है। और जैसा मैंने अपनी पिछली वीडियो में कहा था कि भैया एक और नई एक वीडियो बनाएंगे ताकि थोड़े बहुत तीन चार रुपए और छाप ले, तो बना रहे हैं उसके लिए। तो आज के इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं All of Us Are Dead web series के बारे में। Korean Web Series है, ज़ॉम्बीज के ऊपर आधारित है, Netflix पर आप देख सकते हैं। टोटल बारह एपिसोड हैं और अपनी पिछली वीडियो में मैंने कहा था दस एपिसोड है, बाय मिस्टेक मैंने बोल दिया था और वहां पर दो ही एपिसोड देखे थे और रोक नहीं पा रहा था अपने आप को बनाने के लिए वीडियो, मतलब कि बनानी है, लोगों को बताना है ये चीजें और थोड़े बहुत रुपए भी छापने हैं। तो चर्चा कर लेते हैं इस सीरीज की कहानी के बारे में। देखिए हर एक एपिसोड जो वो एक एक घंटे के करीब है, मतलब लगभग बारह घंटे आप लोगों को इस सीरीज को देना पड़ेगा। और कहानी अगर आप लोगों ने इसकी ट्रेलर देखा है तो आपको आसानी से पता चल जाएगा इसकी कहानी क्या होने वाली है कि भाई एक वायरस फैलता है एक शहर के अंदर। अब मुझे उस शहर का नाम होसाई उशान उशून ऐसा कुछ करके बड़े अजीब से नाम होते हैं यार इनके। तो उस शहर में जब ये वायरस फैलता है तो एक स्टार्टिंग से एक बच्चे के अंदर आता है, फिर वो बड़े पैमाने पे फैलना लगता है, उससे जब लोग क्या हैं ज़ॉम्बीज बन रहे हैं। अब एक ज़ॉम्बी किसी स्वस्थ इंसान को काटता है तो वो भी ज़ॉम्बी बन जाता है और ज़ॉम्बीज को मारना थोड़ा मुश्किल होता है, ये तेज होते हैं। ये सारी चीजें मैंने आप लोगों को बता रखी है और ये आपको पता भी होता है कि ज़ॉम्बी सीरीज में या मूवीज के अंदर मेनली क्या चीज दिखाई जाती है। कुछ ज़ॉम्बी स्लो होते हैं, कुछ ज़ॉम्बीज फास्ट होते हैं। इसके अंदर फास्ट वाले मतलब उन्होंने कुछ बॉर्नविटा मतलब कि कुछ पी रखा होगा, रेडबुल पी रखी होगी, वो तेज भाग रहे हैं यहाँ पे। तो ये सब चीजें हैं इस सीरीज के अंदर। अब बात आती है, जैसा मेरा स्टार्टिंग में जो क्वेश्चन था पिछली वीडियो के अंदर, मैंने ये था कि यार इसमें नयापन क्या दिखाया जाएगा। नयापन ऑब्वियसली सर्वाइवल को लेकर दिखाया जाएगा। और जब मैंने दो एपिसोड देखे थे उसमें इतना नहीं देख पाया था, लेकिन आगे आने वाले एपिसोड्स के अंदर कुछ एक नई प्रजाति हमें देखने को मिलती है। वायरस अपने आप को डेवलप कर रहा है जो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगता है, उसके बारे में जानने में अच्छा लगता है, यार ये कैसे हुआ, ये तो और ज्यादा खतरनाक हो जाएगा, वो चीज क्या है, कैसे ये डेवलप कर रहा है, म्यूटेंट कैसे हो रही हैं चीजें। तो वो जब आपको ये सीरीज देखोगे तभी आपको पता चलेगा, मैं नहीं बताने वाला। और काफी अच्छा एक्सपीरियंस रहेगा आप लोगों को जब आप इसको देख रहे होगे, आप इससे कनेक्ट हो पाओगे। इसमें मैं कह सकता हूँ यार इमोशनली भी बहुत ज्यादा अच्छे से वर्क किया गया है, हम कैरेक्टर से बहुत अच्छे से कनेक्ट हो पाते हैं। ज्यादातर ये जो सीरीज है इसमें फोकस सिर्फ और सिर्फ बच्चों के ऊपर किया गया है, क्योंकि शुरुआती वायरस जो है वो बच्चों से, एक स्कूल से फैलना स्टार्ट होता है। अब यहां पर जो बच्चे बचते हैं वो अपने आप को बचाने के लिए बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं और पूरी सीरीज के दौरान वही चीज हमें दिखाई जाती है, तो हम बच्चों से बहुत अच्छे से कनेक्ट हो पाते हैं। और जैसे जैसे चीजें हो रही हैं इमोशनली बहुत ज्यादा कनेक्ट होते हैं यार। कुछ कुछ चीजें तो ऐसी थी कि आंखें नम हो जा रही थी यार, इतना इमोशनल एंगल हमारे सामने आता है, तो वो देखकर काफी ज्यादा अच्छा लगा। और जब ये सीरीज खत्म होती है तो कहीं ना कहीं हमें वो कैरेक्टर याद रहते हैं, उनके बारे में हम सोच रहे होते हैं। यानी ये सब चीजें दिखाती है कि हमारे दिमाग के ऊपर इसने इंपैक्ट डाला है, क्योंकि इसमें अच्छा खासा वर्क किया गया है। कुछ सीरीज ऐसी होती हैं, कुछ मूवीज ऐसी होती हैं जिसको आप देखते हो और अगली पल अरे यार पीछा छुटा इससे, इतनी बकवास सीरीज थी, ऐसा ऐसा हमारी फीलिंग आती है। लेकिन इसके अंदर वो फीलिंग नहीं होती, इसके अंदर हमें वो करेक्टर याद रहते हैं, थोड़ा बहुत खौफ सा वो जो ज़ॉम्बीज का वो भी बरकरार रहता है। तो बढ़िया एक एक्सपीरियंस रहेगा इस सीरीज को देखने में, सर्वाइवल आपको अच्छा लगेगा। मतलब जब एपिसोड खत्म होता है तो आपको लगता है यार ये तो खत्म यार, ये तो गया यार, लेकिन एक एंगेजिंग रहता है कि यार अगले एपिसोड में क्या होगा। बहुत जबरदस्त चीजें लगती हैं आप जब इस सीरीज को देखोगे। जो नयापन है वो सर्वाइवल ही है। अब ये तो थी इसमें सारी अच्छी बातें, वीएफएक्स भी काफी अच्छा है इसके अंदर, तो इमोशनली एंगल भी काफी बढ़िया है, हॉरर भी इसमें अच्छा खासा डाला गया है, तो ये तो चीजें होंगी इसकी अच्छी बातें। अब थोड़ा बहुत हम नेगेटिव मतलब निकालते हैं इसमें कमियां। कमियां मैं ये कह सकता हूं कि यार पूरा फोकस सिर्फ और सिर्फ इस सीरीज में बच्चों के ऊपर रहा है, उसमें मतलब उससे ज्यादा बाहर की दुनिया में क्या हो रहा है वो चीजें नहीं दिखाई गई। मे बी रिक्वायरमेंट हो कि सिर्फ और सिर्फ स्कूल का ही हमें दिखाना हो, लेकिन 12 के 12 एपिसोड आप पूरा का पूरा एक स्कूल ही दिखा रहे हो, उसके अंदर चीजें दिखा, तो मे बी मुझे थोड़ा बहुत वो लगा कि यार थोड़ा बाहर का भी होना चाहिए था। और जो इसमें एंडिंग होती है वो अच्छी लगी मुझे, आ, क्योंकि जिसके जिस तरीके से उसमें डिसीजन लिए जाते हैं आ, कि भैया ज़ॉम्बीज को कैसे खत्म करना है ये सब वगैरह वगैरह, तो मैं इसलिए क्योंकि यार देखो मुझे बहुत सोच समझ के अपने शब्दों का यूज करना पड़ रहा है, कहीं पर भी आप लोगों को स्पॉइलर मिल जाएगा तो मुझे सुनने को मिल जाएगा, वो मैं नहीं चाहता हूं। तो एंडिंग अच्छी है इस सीरीज में। अब जो एक नई प्रजाति बन रही है, जिस तरीके का इसमें जो वायरस है वो डेवलप हो रहा है, तो वो अब ये जानने की इच्छा तो होती है कि यार इनके साथ क्या हुआ, ये कैसे सर्वाइव करेंगे, कैसे अपने आप को जिंदा रखेंगे, लोग इनको कैसे एक्सेप्ट करेंगे या नहीं कर पाएंगे, ये आने वाले टाइम में इनका व्यवहार कैसा हो, ये सवाल तो बेशक उठते हैं। अब क्या इसके बाद सेकंड सीजन आएगा नहीं आएगा, देखो इसके बारे में सर्च करने में तो पता चलता है कि अभी तक कोई पुख्ता जानकारी नहीं है कि भैया इसका सेकंड सीजन आ सकता है या नहीं आ सकता। बट मे भी मैं चाहूंगा कि इसका एक सेकंड सीजन आए जिसके अंदर ये जो चीजें इसमें दिखाई गई हैं लास्ट के अंदर या फिर सीरीज में जो दिखाई गई हैं वो हमें बताए कि अब इनका क्या होगा, ये कैसे क्या करेंगे, कैसे अपने ऊपर कंट्रोल रखेंगे, बहुत सारी चीजें हैं। तो ओवरऑल सीरीज काफी बढ़िया रही है, आप शुरू से लेकर आखिर तक इसमें कनेक्ट रहेंगे, मतलब इमोशनली एंगल भी, हॉरर की तरफ से भी एक आपके अंदर क्यूरियोसिटी बनी रहती है कि यार अगले एपिसोड में क्या होगा, एक सस्पेंस बना के रखती है ये सीरीज, और एक नई नई जो चीजें इसके अंदर इन्वॉल्व की गई हैं वो काफी बढ़िया है इसमें। तो मतलब एक ज़ॉम्बीज को मारने का एक तरीका इसमें थोड़ा बहुत अलग है, वो होता है ना कि सिर्फ सर पे मार दो उसे, लेकिन इसमें थोड़ा सा अलग दिखाया गया है, मतलब थोड़ा सा मामूली से ही अलग है। तो मेरी तरफ से तो इस सीरीज को मैं देना चाहूंगा eight out of ten, eight out of ten ton बोल दिया था। तो अगर आप लोगों ने ये सीरीज देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों की सीरीज कैसे लगी। हाँ, हिंदी डबिंग के अंदर है ये सीरीज, मतलब अच्छी डबिंग की गई है, कोई ऐसा नहीं है कि आ, कोई अलग से डायलॉग घुसेड़ दिया, नहीं, बहुत अच्छी मुझे लगी है वो डबिंग। कुछ इसके अंदर एडल्ट लैंग्वेज भी है, कुछ क्या बहुत ज़्यादा है। तो भाई साहब ये बच्चों के लिए तो वैसे भी नहीं है क्योंकि वॉयलेंस है, और मुझे कहीं ना कहीं लगता है इसमें थोड़ा सा और वॉयलेंस होना चाहिए था, क्योंकि रिक्वायरमेंट है यार इसमें, मुझे लगा वहां फीलिंग हुई इसमें और वॉयलेंस होना चाहिए था। खैर अब तो ये सीरीज खत्म होगी, अब क्या होगा। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। हाँ, अपना कमेंट बता देना भैया कैसी लगी आप लोगों को, नहीं देखी है तो जाकर देखो, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहेगा आप लोगों का। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।